विद्यार्थियों, हेलो विद्यार्थियों, आज हम, आज के हम इस पाठ के अंतर्गत, जैसा कि इसका नाम है ज्यामितीय रचनाएँ, ज्योमेट्रिकल कंस्ट्रक्शंस, इनको बनाना सीखेंगे। हम इस वीडियो के द्वारा गागर में सागर की तरह एक छोटे से वीडियो में ही तेरह चौदह तरह की रचनाएँ आप कर पाएं, सीख पाएं, इसको सिखाने का प्रयास करेंगे। तो जितनी भी आपकी आधारभूत ज्यामितीय रचनाएँ हैं, बेसिक ज्योमेट्रिकल कंस्ट्रक्शंस हैं, उन्हें आप इस वीडियो के द्वारा बनाना सीखेंगे। प्रारंभ हम पहली रचना आपकी एक रेखाखंड की रचना करना। सबसे प्रथम हम एक line segment को किस प्रकार से कंस्ट्रक्ट करेंगे उसे हम सीखते हैं। Line segment A B, जैसा कि हम जानते हैं लाइन अनंत दूरी तक दोनों दिशाओं में जाने वाली एक सीधी सरल रेखा होती है, और जब उसकी दूरी निश्चित कर दी जाए, दोनों ही दिशाओं से उसको बांध दिया जाए, सीमित कर दिया जाए और एक निश्चित लंबाई उसकी निश्चित कर दी जाए, तो फिर वो line segment या रेखाखंड कहलाता है। जैसा कि यहाँ लिखा है, a line segment is a part of a line with a finite और फिक्स्ड लेंथ। उसको बनाना सीखते हैं। उसकी लंबाई दे रखी है 2.5 सेंटीमीटर। तो सबसे पहले हमें क्या काम करना चाहिए? सबसे पहले हमें हमें एक, एक लाइन के ऊपर, एक लंबी लाइन जो कि 2.5 सेंटीमीटर से ज्यादा बड़ी हो, उस पर एक बिंदु ए की रचना करनी है। ये एक लाइन है, इस लाइन के ऊपर हमने एक बिंदु लिया और ए बिंदु। उसके पश्चात हमें अपना प्रकार को लेना है और प्रकार को लेने के बाद में रूलर स्केल के ऊपर प्रकार को 2.5 सेंटीमीटर खोलना है इस प्रकार से। जब प्रकार 2.5 सेंटीमीटर का हम खोल लेंगे तो उसे इस लाइन के ऊपर लेकर जाएंगे और हम बी बिंदु के ऊपर एक आर्क, एक चाप काटेंगे। इसे नीचे लेके आएंगे, ए पे प्रकार की नोक रखेंगे और पेंसिल के जो हिस्सा है उसके द्वारा एक चाप की रचना करेंगे और जब चाप कट जाएगा उस चाप का नाम हम बी दे देंगे। इस प्रकार से हमने एक रेखाखंड ए बी की रचना की। अब दूसरी रचना करते हैं। हम एक इस प्रकार के त्रिभुज की रचना करते हैं, इसमें तीनों भुजाएं दी गई हैं। अभी हमने रेखाखंड की रचना करना सीखा, केवल रेखाखंड की रचना करना आ गया हमें, उसी से हम त्रिभुज की रचना भी कर सकते हैं। वो त्रिभुज है त्रिभुज पी क्यू आर, इसकी रचना करना हम सीखने। Construct a triangle PQR where PQ equals to 3 centimeter, PR equals to 4 centimeter and QR equals to 2 centimeter. सबसे पहला काम करेंगे हम PQ line segment, PQ रेखाखंड की रचना करेंगे 3 सेंटीमीटर के।
रचना करना हमने क्योंकि अभी सीखा है आ, किसी भी रेखाखंड का, उसके अनुसार करेंगे। एक रेखा लेंगे, रेखा के ऊपर एक बिंदु P निर्दिष्ट करेंगे। अब कंपास को आप PQ अर्थात तीन सेंटीमीटर का खोलेंगे और खोलने के बाद में P रेखा, ये जो रेखा खींची थी इसके ऊपर एक चाप काट देंगे Q बिंदु। तो इस प्रकार से PQ हमें तीन सेंटीमीटर की प्राप्त हो जाएगी। अब आप प्रकार को खोलेंगे इस PR चार सेंटीमीटर के बराबर कंपास को और P के ऊपर रखकर एक चाप काटेंगे इस तरह से इस तरफ, और फिर प्रकार को खोलेंगे हम दो सेंटीमीटर का और Q पे रख के एक चाप काटेंगे। इस तरह से P पे रखेंगे प्रकार की नोक को और एक चाप काटेंगे चार सेंटीमीटर का, इस प्रकार से। अब प्रकार को खोलेंगे हम दो सेंटीमीटर का, उसको Q के ऊपर रखेंगे इस प्रकार से और एक चाप काटेंगे हम यहाँ। ये जो चाप काटने के बाद बिंदु प्राप्त होगा, ये बिंदु हमें R प्राप्त होगा। इस R को P के साथ मिला देंगे और इस R को हम Q के साथ मिला देंगे। इस प्रकार से हमें PQR त्रिभुज की रचना प्राप्त होती है। आइए अब हम रेखाखंड के लंब समद्विभाजक की रचना करना सीखते हैं। इस प्रकार से एक रेखाखंड है MN ये, और इसका लंब समद्विभाजक यहाँ खींचते हैं। ये लंब समद्विभाजक कहलाता है क्योंकि इस रेखाखंड को ये दो बराबर भागों में बांटता है, समद्विभाजित करता है, इसलिए समद्विभाजक है। और ये 90 डिग्री का कोण भी बनाता है इसके साथ में, इसलिए ये लंब समद्विभाजक है। चलिए कैसे बनाते हैं हम। एक perpendicular bisector किसे कहते हैं? Of a line segment is a straight line which cuts the line segment exactly in half and is at right angles to the line. एक पहला काम क्या करेंगे हम, एम एन रेखा खंड खींचेंगे। इसके बाद में हम एक प्रकार को एम एन के आधे से ज्यादा open compasses to a width more than half of M N, more than half खोलेंगे और एम एम के ऊपर रखेंगे प्रकार की नोक को और एक चाप ऊपर काटेंगे और एक चाप उतना ही खुला रखकर एक चाप हम नीचे काटेंगे। अब जितना खुला हुआ प्रकार की नोक को रखा है उतना ही खुला रहने देंगे और एन के ऊपर रखकर एक चाप ऊपर और एक चाप नीचे काटेंगे इस प्रकार से। दोनों जो चाप कटे हुए हैं आपके, इन दोनों चाप कटे हुए चापों को आपस में मिला देंगे। इस प्रकार से जो मिलाने के बाद में स्ट्रेट लाइन आएगी, ये एम एन की लंब समद्विभाजक है। किसी रेखा पर दिए गए बिंदु पर लंब की रचना करना, रेखा है उसके ऊपर एक बिंदु दिया हुआ है, उस बिंदु के ऊपर लंब की रचना करना। रेखा है ए बी, इसके ऊपर एक बिंदु एस, एस के ऊपर लंब की रचना करना कैसे करते हैं देखो। ये एक हम रेखा खींचेंगे ए बी, उस पर एक बिंदु है दिया हुआ एस, ये रहा, एस के ऊपर हमको खींचना है एक लंब।
सबसे पहला काम करेंगे, हम एक कंपास लेंगे। कंपास को एस के बिंदु के ऊपर रखकर एक चाप हम ए की साइड में, एक चाप हम बी की साइड में, टी और यू करके दो बिंदु पे काटेंगे इस प्रकार से। एस पे रखा प्रकार की नोक को, पेंसिल एरो की जगह पेंसिल है, ये पेंसिल एक चाप ए की तरफ काटा और इसी प्रकार से हमने एक चाप बी की तरफ काटा, वो है यू, टी ए की तरफ और यू बी की तरफ। अब टी और यू के ऊपर, टी के ऊपर प्रकार की नोक को रखेंगे, एक चाप ऊपर काटेंगे इस तरह से। अब यू के ऊपर प्रकार को रखेंगे, एक चाप इधर इस तरफ इधर काटेंगे, जैसे इस प्रकार से। टी पे रखा प्रकार के नोक को, एक चाप ऊपर काटा हमने। अब यू पे रखा प्रकार के नोक को हमने और एक चाप हमने ऊपर काटा। यह जहां चाप काटते हैं वो बिंदु कहलाएगा वी, और इस वी बिंदु को हम एस के साथ मिला देंगे। ये जो आपकी जो वी एस रेखा आई है, ये इस रेखा के ऊपर लंब है, राइट। पांचवा हम करने जा रहे थे कि एक कोई रेखा है, रेखा के ऊपर बाहर दिए गए बिंदु से उस रेखा के ऊपर परपेंडिकुलर डालना। ये रेखा की बीसी रेखा, बीसी ऊपर एक बाहर एक बिंदु ए दिया हुआ है, वहां से इसके ऊपर परपेंडिकुलर डालना। देखते हैं कैसे होता है। हम सबसे पहले एक रेखा खींचेंगे, बीसी रेखा, बाहर कोई बिंदु दिया हुआ है ए, उस बिंदु से इसके ऊपर हमें परपेंडिकुलर डालना है। पहला काम क्या करेंगे हम, जो ए बिंदु है इसके ऊपर प्रकार की नोक को रखेंगे और जो रेखा बीसी है, बीसी के ऊपर यूवी करके दो हम चाप काटेंगे। यहां पे रखेंगे प्रकार की नोक को, एक चाप इधर काटना है और एक चाप इधर काटना है, इस प्रकार से प्रकार की नोक रखी, एक चाप इधर काटेंगे, प्रकार की नोक को, प्रकार को उतना ही खुला रहने देंगे और दूसरी तरफ ले जाएंगे प्रकार को और दूसरी तरफ ले जाके एक चाप यहां भी काट देंगे। इस प्रकार से यू और वी करके दो चाप आप काट देंगे, ठीक है। अब क्या करना है, आपको सेकंड में क्या करना है, यू पे प्रकार की नोक को रखना है, एक चाप नीचे काटना है, वी पे प्रकार की नोक को रखना है, उतना ही खुला रहने देंगे और एक चाप यहां काटेंगे। इस प्रकार से दो चाप काटेंगे। प्रकार की नोक को हमने रखा यू के ऊपर, एक चाप काटा इस प्रकार से नीचे यहां, फिर इसी इतना ही खुला रहने दिया प्रकार को, ले गए वी के ऊपर और एक चाप काटा हमने यहां। इस प्रकार से हमें जो बिंदु प्राप्त हुआ वो बिंदु है जी, ये जी बिंदु। अब आप ए बिंदु को जी के साथ में मिला देंगे इस प्रकार से, ठीक है। तो जो ये एजी रेखा है, ये जो एजी रेखा है बीसी के ऊपर 90 डिग्री का तो यहाँ कोण बनाती है और ये इसके ऊपर परपेंडिकुलर है, बाहर दिए गए बिंदु से डाला गया लंब। अब हम 60 डिग्री के कोण की प्रकार की सहायता से रचना करेंगे। Construct an angle of 60 degree by the help of compass.
लो, देखते हैं। सबसे पहला काम करेंगे हम वाई जेड लाइन को बनाएंगे और इस पे हम एक आर्क खींचेंगे वाई से। वाई प्रकार की नोक रखेंगे और एक आर्क यहां खींचेंगे इस प्रकार से। प्रकार की नोक को वाई पे रखा और एक आर्क हमने बना लिया। प्रकार को इतना ही खुला रहने दिया, इतना ही सेम प्रकार को इतना ही खुला रहने दिया और खुला रखते हुए हमने ये जो बिंदु है या यहाँ ये जो बिंदु आ गया हमारे पास में पी बिंदु, इस पी बिंदु पे प्रकार की नोक को रखेंगे और एक चाप हम ऊपर उतना ही प्रकार की नोक को प्रकार को उतना खुला रखा हुआ था हमने और एक चाप यहाँ काट देंगे। इस प्रकार से हमें एक बिंदु प्राप्त होगा आर। आर को हम वाई के साथ में मिला देंगे इस प्रकार से। तो ये आपका जो कोण है आर वाई जेड, ये जो कोण है आर वाई जेड, ये 60 डिग्री का कोण है, 60 डिग्री का कोण। आइए हम 120 डिग्री का कोण प्रकार की सहायता से कैसे बना वो सीखते हैं। सबसे पहला काम वही, ए बी एक रेखा खींची हमने, ए के ऊपर प्रकार की नोक को रखा और एक चाप काटा, ठीक है, एच यहां पे होगा, एच से एक चाप यू काट दिया, ठीक है। देखते हैं, प्रकार की नोक को ए पे रखा और एक चाप काट दिया, तो ये जो प्रकार को उतना ही खुला रहने दिया और जो बिंदु प्राप्त हुआ आपको एच, इस एच बिंदु पे प्रकार की नोक को रखा और एक चाप यहां काटा और जहां प्रकार का चाप काटेगा वहां पे प्रकार की नोक को फिर रखेंगे और एक और चाप काटेंगे। अगर दो चाप काटने हमें एक के बाद एक, एक चाप ये काटा इस प्रकार से, फिर हमने दूसरा चाप यहां रखा, फिर एक चाप और काटा इस प्रकार से, और इस प्रकार से जो आपका बिंदु प्राप्त हुआ वो आर बिंदु प्राप्त हुआ। अब इस आर को ए के साथ में मिला देंगे इस प्रकार से, तो जब ये मिलेगी तो ये जो नया कोण बनेगा आर ए बी कोण, ये वाला कोण, ये कोण कहलाएगा आपका 120 डिग्री का, राइट। अब हम कोण के समद्विभाजक की रचना करना सीखते हैं। कोण है पी क्यू आर, इस पी क्यू आर का समद्विभाजक बिल्कुल दो भागों में इसको बांटे, कैसे करेंगे? सबसे पहला काम करेंगे आप क्यू क्यू पर प्रकार की नोक को रखेंगे और पी क्यू और क्यू आर पे एक चाप काटेंगे इस प्रकार से। यहां यहां प्रकार की नोक को रखा क्यू पे और एक चाप काटा इस प्रकार से। चाप ने इसको दो बिंदुओं पे काटा, ए और बी। ए पी प्रकार की नोक को रखेंगे और एक चाप बीच में यहां काटेंगे, बी पी प्रकार की नोक को रखेंगे और यहीं एक चाप और काटेंगे इस प्रकार से। ए पी प्रकार की नोक का रखा, एक चाप काटा, प्रकार को उतना ही खुला रहने दिया। मैं बार बार कह रहा हूं, प्रकार को जब मैं बोलता हूं और बी के ऊपर ले जाने के पश्चात प्रकार को पुनः फिर वैसे ही काटा। तो इस प्रकार से प्रकार जब दोनों जगह जो कटा है इसको हम सी बिंदु दे देंगे और क्यू को सी के साथ में हम मिला देंगे। तो ये जो नई रे, रे, रेखा खंड आया है क्यू सी, इसने पी क्यू आर को दो बराबर बराबर के कोणों में विभक्त कर दिया है। उन दोनों कोणों के मान है पी क्यू सी और सी क्यू आर।
चलिए आज हम अब हम नवे रचना के रूप में जाते हैं और एक त्रिभुज की रचना करना सीखते हैं, जिसमें एक भुजा दी हुई है और दो कोण दिए हुए हैं। लेकिन हम इसमें आपके डी का हेल्प नहीं लेंगे, कंपास की सतह से बनाने का प्रयास करेंगे। एक आपको त्रिभुज बनाना है जिसमें ई एफ रेखा दी हुई है 3.5 सेंटीमीटर की और कोण ई एफ जी 45 डिग्री और कोण ई एफ जी, कोण एफ ई जी 45 डिग्री का है और कोण ई एफ जी 60 डिग्री का कोण है। चलिए देखते हैं। आ, सबसे पहला काम करना है आपको ई एफ रेखा 3.5 सेंटीमीटर की खींचनी है। तो एक लाइन क्या, लाइन के ऊपर ई बिंदु लिया, ई बिंदु लेने के पश्चात में ई पर प्रकार की नोक को रखा और 3.5 सेंटीमीटर का प्रकार को खोला है और एफ पे एक चाप काट दिया है। इस प्रकार से हमें एफ बिंदु प्राप्त हो गया। ये सबसे पहले पहले हमने पहली रचना सीखी थी रेखाखंड बनाने की। अब हम एफ ई जी ई के ऊपर बनाएंगे 45 डिग्री का कोण। 45 डिग्री का कोण बनाना नहीं सीखा हमने, लेकिन हमने 90 डिग्री का कोण बनाना सीख लिया था। एक बाहर के बिंदु से, एक किसी भी रेखा के ऊपर एक बिंदु है, उस बिंदु के ऊपर परपेंडिकुलर बनाना सीखा था ना, वो 90 डिग्री का कोण बनाना था। वैसे हम 90 को बनाएंगे ई के ऊपर, पहले पहले बनाएंगे 90 का और 90 का फिर कर देंगे हम समद्विभाजन। वो हमने सीख लिया, समद्विभाजन करना भी, 90 डिग्री को बनाना भी सीख लिया। तो फिर इससे इस तरीके से हम बनेगा 45 डिग्री का कोण। तो पहला काम हम बनाएंगे 90 डिग्री का कोण ई के ऊपर। ई पे प्रकार के नोक को रखेंगे, एक चाप काटेंगे एफ की साइड में इस पर, और एक चाप काटेंगे हम दूसरी साइड में इस प्रकार से। ठीक है, जहां ये चाप कटे हैं उसमें एक बिंदु को एक तरफ से प्रकार के नोक को रखेंगे और एक ऊपर चाप काटेंगे, दूसरी तरफ प्रकार के नोक को रखेंगे, एक और चाप काटेंगे। ये दोनों चाप काटने के बाद जो जहां काटेंगे उसको हम ई के साथ में मिला देंगे। ये बन गया आपका 90 डिग्री का कोण। अब जहां 90 डिग्री कोण बना है इस जगह यहां और यहां, ये जीरो है और यहां 90 डिग्री कोण। ये, ये इस कोण का हम लंब समद्विभाजन, इसका हम कोणों का समद्विभाजन करते थे ना, उस तरीके से इसका समद्विभाजन कर देंगे। तो प्रकार के नोक को यहां रखेंगे, एक चाप इधर काटेंगे, प्रकार के नोक को हम इधर रखेंगे, एक चाप इधर काटेंगे। ये इस कोण का समद्विभाजन हो गया और इसको हम मिला देंगे हम ई के साथ में, तो ये आपका बन गया 45 डिग्री का कोण। अब आपका, अब आपको बनाना है एफ बिंदु के ऊपर 60 डिग्री का कोण। एफ पे प्रकार के नोक को ले जाएंगे और प्रकार के नोक को ले जाकर एक आर्क काटेंगे। प्रकार को उतना ही खुला रहने देंगे और जहां से आर्क को काटना प्रारंभ किया था इस बिंदु से, इस बिंदु पे, इस बिंदु पे प्रकार के नोक को रखेंगे और ऊपर एक चाप काट देंगे। तो इस प्रकार से आपका 60 डिग्री का कोण बन जाएगा। अब इस बिंदु को एफ बिंदु के साथ में मिला देंगे इस प्रकार से। जहां दोनों बिंदु कट के आए वो बिंदु आपका होगा जी। इस प्रकार से आपके त्रिभुज की रचना हुई जी ई।
आइए अब हम एक ऐसे त्रिभुज की रचना करना सीखते हैं जिसमें दो भुजाएं दी हुई होंगी आपको और एक कोण दिया हुआ हो। तो त्रिभुज की रचना किस प्रकार से हम, आपको एक त्रिभुज बनाना है के एल एम, जिसमें के एल दिया हुआ है 4.5 सेंटीमीटर की, एल एम दी हुई है आपको 3 सेंटीमीटर की और कोण के एल एम आपको दिया हुआ है 30 डिग्री का। सबसे पहला काम के एल रेखाखंड का निर्माण करना, बनाना उसे, रचना करना उसकी। एक रेखा ली, उस पर एक बिंदु के निश्चित किया, के के ऊपर प्रकार की नोक को रखा और 4.5 का प्रकार को खोला हमने और एक चाप काट दिया। वो चाप कटा एल बिंदु, और एल बिंदु और के बिंदु के बीच की दूरी 4.5 सेंटीमीटर है। तो इस प्रकार से के एल रेखाखंड का आपने निर्माण कर लिया। अब आपको क्या करना है, 30 डिग्री का कोण बनाना है एल पे, और कैसे बनाएंगे 30 डिग्री का कोण, वो तो हमने सीखा ही नहीं, लेकिन हमने 60 डिग्री का कोण बनाना सीखा है और हमने कोण का बाइसेक्ट करना भी सीखा है। तो जब हम 60 डिग्री का कोण बनाएंगे और उसका बाइसेक्ट करेंगे तो वो 30 डिग्री एंगल होगा। चलिए हम एल बिंदु के ऊपर, इस बिंदु के ऊपर ऐसा ही करते हैं। पहला हम एक प्रकार के प्रकार को लेते हैं, प्रकार को एल बिंदु पर रखते हैं और एक चाप हम काटते हैं इस प्रकार से। 60 डिग्री का कोण बनाने के लिए ऐसा करना है, प्रकार को उतना ही खुला रखना है और अब प्रकार की नोक को यहां रखना है और यहां रखने के पश्चात एक चाप ऊपर काटेंगे इस प्रकार से। इस बिंदु को, इस बिंदु को एल के साथ में मिला देंगे तो ये बन, बन जाता आपका 60 डिग्री का कोण। यदि इसको इसके साथ मिलाएंगे तो, नहीं मिलाएंगे तो भी नहीं मिलाने आवश्यकता नहीं है। यहां रख के एक चाप काट लीजिए, एक चाप यहां रख के काट लीजिए और जो ये नया कोण बनेगा वो 60 डिग्री का आधा बनेगा। एक चाप ऊपर काटा आपने, एक चाप यहां रख के एक चाप यहां काटा, और इन दोनों इस, इस जो ये बिंदु आया आपको, इस बिंदु को एल के साथ में हमने मिला दिया इस प्रकार से। तो ये अब आपको क्या करना है, अब आपको तीसरा काम करना है। हमको एल एम, ये आपको एल एम दिया हुआ है ना 3 सेंटीमीटर, आपको एल एम दिया हो 3 सेंटीमीटर या के एम दिया हो, के एम दिया तो के पे प्रकार की बिंदु रख के और 3 सेमी खोल के चाप काट देंगे इस रेखा को, और एल से काटना है तो एल से काट देंगे। हमें जो, जो भी रेखाखंड दिया हुआ है, के एम दिया है तो के पे रख के काट देंगे और एल एम दिया है तो एल पे रख के काट देंगे। या हमें एल एम दिया है 3 सेंटीमीटर, तो हम प्रकार को 3 सेंटीमीटर का खोलेंगे, एल पे रखेंगे, यहाँ आप रखेंगे प्रकार की नोक को और हम एक 3 सेमी का चाप काट देंगे इस प्रकार से यहाँ ये, और ये जो बिंदु प्राप्त हुआ ये एम बिंदु है। इस एम बिंदु को हम एन के के साथ में, इस एम, एम बिंदु को हम के के साथ में मिला देंगे इस प्रकार से, और इस प्रकार से हमारा एम के एल एक त्रिभुज का निर्माण होता है। चलिए आगे हम अब समानांतर रेखाओं की रचना करना हम 11वें बिंदु के रूप में सीखने वाले हैं।
एक रेखा लेनी है हमें, उसके दो सेंटीमीटर ऊपर एक और दूसरी उसकी पैरेलल लाइन खींचनी है। सबसे पहला काम क्या करेंगे हम, एक आरटी रेखा लेंगे, उस पर एक बिंदु है ए, ए बिंदु के ऊपर हम एक लंब परपेंडिकुलर डालेंगे। परपेंडिकुलर ए के ऊपर डालने के लिए क्या करेंगे हम, ए पे रखेंगे प्रकार के नोक को, इधर चाप का काटना है, एक इधर चाप काटना है। इस प्रकार से ए पे रखा, एक चाप इधर काटा हमने, और एक ए पे रखा, एक चाप हमने इधर काटा। अभी दोनों चाप जो चाप काटे हैं ये दोनों तरफ, इन दोनों चाप के ऊपर प्रकार की नोक को रखेंगे, एक चाप ऊपर काटेंगे, इधर से एक चाप इधर काटेंगे, इस प्रकार से, एक इधर और एक इधर। इस बिंदु को यदि मैं एक के साथ मिलाऊं और एक रेखा खींचूं, वो रेखा इसके ऊपर लंब होगी और उस उस रेखा के ऊपर ही हमें दो आ, दो सेंटीमीटर, ये दो सेंटीमीटर ऊपर हमें जाना है। तो ए पे रख के एक दो सेंटीमीटर का चाप भी काट लेते हैं। पहले प्रकार को दो सेमी का खोलते हैं और एक चाप हम ऊपर काट लेते हैं। अब हम इस बिंदु को ए के साथ मिलाते हुए लाइन सीधी खींचते हैं। इस प्रकार से ए बी हमें एक बिंदु प्राप्त, एक रेखाखंड प्राप्त होता है। इससे बी बिंदु के ऊपर हम एक परपेंडिकुलर खींचेंगे। बी बिंदु के ऊपर कैसे खींचेंगे, वही जैसे हमने नीचे खींचा था, जैसे ए पे रख के चाप काटा था इधर उधर, यहाँ बी पे रख के चाप काटेंगे उधर ऊपर और नीचे, एक ऊपर और एक बी के ऊपर सब प्रकार चाप प्रकार को रखेंगे, एक चाप नीचे काटेंगे। जहां दोनों चाप कटे हैं इन पे प्रकार के नोक को रखेंगे और एक साइड इधर और यहां चाप काटेंगे दोनों से, या फिर इधर, जिधर भी आपकी इच्छा हो। तो हमने इस तरफ काटा, बी पे रख, ऊपर वाले चाप पे रखा, काट जहां काटा था एक ऊपर काट दिया चाप, एक नीचे रखा हमने और नीचे रख के भी एक चाप काट दिया। इसको बी के साथ हमने मिला दिया। इस प्रकार जो ये नई रेखा आई है, ये रेखा इस आरटी रेखा से बिल्कुल पैरेलल है, समानांतर है। अब हम बारहवें नंबर पे समानांतर चतुर्भुज की रचना करना सीखते हैं। एक पैरेललोग्राम बनाना है आपको, जिसमें आपको दिया हुआ है ए बी तीन सेंटीमीटर, ए डी दो पॉइंट पांच सेंटीमीटर और एक कोण दिया हुआ है आपको साठ डिग्री का। सबसे पहला काम करना है आपको ए बी रेखा तीन सेमी की खींचनी है। एक रेखा लिया आपने, उस पर एक बिंदु ए निर्दिष्ट किया, प्रकार को आपने तीन सेंटीमीटर का खोला और तीन सेमी का खोलने के पश्चात एक आपने आर्क काटा, वो आर्क आपका यहां काटा और ये जो रेखा, ये जो ए से लेकर इस आर्क की दूरी है वो तीन सेमी है और ये बिंदु आपका बी है। इस प्रकार से हमने ए बी रेखाखंड का निर्माण किया। अब आपको करना है बी ए डी, ये कोण साठ डिग्री का, बी ए डी, तो ये वाला कोण साठ डिग्री बनाना है ए के ऊपर, तो प्रकार के नोक को ए पे रखेंगे, एक चाप काटेंगे, उतना ही खोल के रखेंगे प्रकार को, और जहाँ चाप काटा आपने इस जगह प्रकार के नोक को रखेंगे और एक चाप ऊपर काटेंगे। इसको ए के साथ में, इस बिंदु को ए के साथ में मिलाते हुए एक रेखा हम खींच देंगे। अब इस रेखा के ऊपर आपको एडी, एडी कितना लेना है, 2.5 सेमी, एडी 2.5 सेमी रखना है, लेना है, तो ए के ऊपर प्रकार के नोक को रखेंगे, प्रकार को 2.5 सेमी का खोलेंगे और एक चाप ऊपर काट देंगे। प्रकार को 2.5 सेमी का खोलेंगे, एक चाप आपने ऊपर काट दिया, जो बिंदु कहलाएगा आपका डी बिंदु। ठीक है, अब क्या करना, अब रह गया आपके दो रेखाएँ और बाकी रह गई, चतुर्भुज में चार रेखाएँ होती है ना, ए बी हो गई, ए डी हो गई, और लेकिन समानांतर चतुर्भुज में आमने सामने की भुजाएँ बिल्कुल बराबर होती हैं, है ना। Parallelogram is a quadrilateral whose opposite sides are equal length and parallel. तो इक्वल लेंथ की होती है, तो जितनी ए बी है उतनी ही डी सी होगी और जितनी ए डी है उतनी ही बी सी होगी। तो हम डी के ऊपर प्रकार के नोक को रखेंगे और एक बी के ऊपर प्रकार के नोक को रखेंगे। बी पे प्रकार के नोक को रखेंगे, उस प्रकार को हम कितना खोलेंगे, इस प्रकार को कितना खोलेंगे, इस प्रकार को आप एडी जितना खोलेंगे और बी पे प्रकार के नोक को रख के एक चाप काट देंगे। अब प्रकार के नोक को रखेंगे आप डी के ऊपर, डी के ऊपर रखकर और प्रकार को खोला आपने ए बी जितना और डी पे रखकर यहाँ चाप काट देंगे इस प्रकार से, और एक चाप आपने यहाँ काट दिया। ये जो बिंदु आया, ये बिंदु आपका सी बिंदु आया, इसको डी से मिला देंगे और बी से मिला देंगे। इस प्रकार से आपका ये एक पैरेललोग्राम समानांतर चतुर्भुज का निर्माण होगा। विद्यार्थियों, आज हमें इन बारह रचनाओं के बारे में सीखना था। ये बेसिक रचनाएँ हैं, इनका आप इनको कंस्ट्रक्ट कर करके इन्हें आप अपने पेपर पेंसिल से अपने कॉपी के अंदर कंपास को लेकर और अपने साथ में स्केल को लेकर, स्केल और कंपास के साथ सारी रचनाओं को बनाने का अभ्यास कीजिए। फिर भी आपको किसी प्रकार की कोई समस्या आती है तो निश्चित रूप से आप मुझसे पूछ सकते हैं, मेरे मोबाइल पे फ़ोन कर सकते हैं या मेरे कमेंट में जाकर, कमेंट बॉक्स में जाकर भी मुझे कह सकते हैं, और जो मुझे व्यक्तिगत रूप से जानते हैं मुझसे इस प्रकार से भी संबंध संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।